हेइफ फेंच क्या आप जानते हैं 20 वीक्स के बाद एक प्रेगनिक फुमिन को पीट के बलिया बैक पॉजिशन पर सोने जिन्माना किया जाता है लेकिन क्यों आईए जानते हैं हमारी स्पाइन के पास एक मेजर वेन होती है जिसे वैनकावा कहते हैं वैनकावा हमारे और आप टो ब्लॉड्ड पॉपर्ली सप्लाइप नहीं हो पाता और हम आट को धी ऑक्सिग ब्लॉड कम बिलेगा तो हमारी बॉर्ड को भी oxygenate ब्लड की सप्लाइप कम होगी फेटूस तब भी ब्लर सप्लाय पॉपर्ली नहीं हो पाता और हम सब जानते हैं कि फेटुस प्रेगनेंट लेड़ी को बैक पॉजिशन पर नहीं सोना चाहिए तो कौनसे पॉजिशन बेस्ट है उनके सोने के लिए आये जानते हैं प्रेगनेंसी में दोनों सुपाइन और पॉजिशन हामफुल होती है फीटस के लिए तो बैटर है कि आप साइड पॉजिशन पर सोई उसमें भी लेफ्ट पॉजिशन जादा बेनिफीशिल होती है क्योंकि वेनकावा हमारे स्पाइन के राइट साइड में होती है लेफ्ट साइड सोने से हमारे फीटस तक फ्रीली ब्लड फ्लो हो पाता है जिसके कारण उसके ग्रोध भी अच्छी होती है और बैटर रहेगा कि आप अपना एक लिए दोनों नीज भी बैंट कर सकते हैं और फ्रेंड आप इसके लिए प्रेगनेंसी पेलो भी यूज कर सक होते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन सा प्रेगनेंसी पेलो अच्छा है तो आप कमेंट कर सकते हैं रात को सोते हुए अगर आप घल्ती से बैक पोजिशन पे आजाएं तो क्या होगा अगर यह किस्टिन आपके माइंड में है तो पूरा जुरूर देखना अगर आपके लिए आपके फीटर्स के लिए जरूरी है कि आप अच्छे से नींद लें सो स्ट्रेस प्री हो कि आप अच्छे से सोएं फ्रेंज आप कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन से पोजिशन में सोना प्रिफर करते हैं तेंक यू